हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। NTSC, Olympiad, JEE, NEET, IIT, banking, SSC, जो भी आप तैयारी करना है निश्चिंत होकर के बिना पैसे के घर बैठे आप कर सकते हैं हमारे चैनल के साथ में। बेस्ट एजुकेशन, बेस्ट फैकल्टी आपको यहाँ पर मिलती है पढ़ाने के लिए और बिल्कुल फ्री में, उसके लिए आपको कुछ पेड भी नहीं करना है, ठीक है ना। अब जैसे कि कक्षा ग्यारहवीं संस्कृत कोर यानी भास्वती जो पुस्तक है उसका सप्तमा पाठ हमने शुरू कर दिया है और उसके अनुवाद भाग एक में हमने छह श्लोक करवा दिए हैं। इस पूरे पाठ में बीस श्लोक हैं जिसमें से छह हमने करवा दिए हैं पहले पार्ट में और उनमें हमने पढ़ा क्या, जैसा कि नाम कह रहा है कि भव्य सत्याग्रह आश्रम, ये हमारा यानी भव्य, भव्यता जिसकी बहुत अच्छा, अच्छे से अच्छा जो होता है उसके लिए हम भव्य शब्द प्रयोग करते हैं। सत्याग्रह आश्रम, सत्याग्रह आश्रम जो गांधी जी ने आश्रम अपना साबरमती नदी के पास बनाया था उसका नाम उन्होंने सत्या, सत्याग्रह आश्रम रखा था। अच्छा, उसकी विशेषताएं उन छह श्लोकों में बताई गई हैं कि वो आश्रम कैसा था। अपने नाम जैसा ही, जैसा उसका नाम है सत्याग्रह, वैसा सत्य ही वहाँ का प्रमाण था। मन वचन कर्म से वहाँ पर रहने वाले व्यक्ति सत्य का पालन करते थे। गांधी जी उनको प्रेरणा देते थे। साथ साथ में नौ व्रतों का भी पालन बताया है उन्होंने कि किन किन नौ व्रतों का पालन हमें हमेशा करते रहना चाहिए जिससे कि राष्ट्र हमारा उन्नति करे। तो इन छह श्लोकों में हमने ये पढ़ा दिया है। तो अब हम चलेंगे अपने अनुवाद भाग दो में सातवें श्लोक से शुरू करेंगे। लिखा है साक्षात सत्य प्रदीपो अयम दीप्यते अखिल भारते। देखिए यहाँ पे ये जो अवग्रह लगा है उसको हमें अ बोलना है, ठीक है, क्योंकि ये हमारा परिवर्तित रूप होता है, ठीक है ना। कौन से, जो दो संधियों में होता है, एक पूर्व रूप संधि में होता है, एक विसर्ग की उत्व संधि में। ये जो अ होता है उसका लोप नहीं होता है, वो किसी भी स्वर में जाके जुड़ता नहीं है आगे वाले। जैसे ये एक ही मात्रा थी, ए और आ का मेल हो जाना चाहिए था, हमारी अयादि संधि का नियम लग जाना चाहिए था, लेकिन नहीं होता है। पूर्व रूप संधि में ये चीज़ निषेध हो जाती है। और ऐसे ही हमारी एक विसर्ग संधि होती है, उत्व संधि, उसमें भी ओ की मात्रा तो बनती है विसर्ग के स्थान पे, लेकिन आगे वाला लिखा हुआ अ कभी भी मूल रूप में नहीं दिखता है, उस वो अपने अवग्रह के चिन्ह में परिवर्तित हो जाता है। तो यहाँ पर हमारा बनेगा, इसीलिए हमने बार बार बताया। कभी कभी क्या होता है, बच्चे जब इस चीज़ को देखते हैं तो उन्हें लगता है कि इसको हम बोलें कैसे, इसका हम उच्चारण कैसे करें, तो उसको अ, हमारा ह्रस्व अ होता है, वही उसी का ये रूप है, ठीक है ना। तो हम कहेंगे साक्षात सत्य प्रदीपो अयम दीप्यते अखिल भारते स्वबंधूनाम अपाकुर्वन् हृदयान मोहजम तमः। अब इसका हम पहले करेंगे अन्वय, ठीक है। अन्वय करने से क्या होता है, हमें हर शब्द, पहले हम शब्दों के अर्थ बता देते हैं, फिर अन्वय यानी उन शब्दों को क्रम से लगवाएंगे, फिर इसके बाद आपको अनुवाद करवाएंगे। तो यहाँ पे क्या लिखा है, साक्षात। साक्षात यानी साक्ष्य किसको कहा जाता है? स अक्ष, जो आंखों के सामने हो। साक्ष्य शब्द समझते हैं, स यानी सामने, किसके? अक्ष के, आंखों के जो सामने हो सो उसको साक्ष्य कहते हैं। और वही हो गया साक्षात, यानी बिल्कुल सामने, स्वयं रूप में। ऐसा नहीं कि कहते ना कि भगवान साक्षात प्रकट हो गए, मतलब आंखों के सामने आ गए, ठीक है। यानी जो चीज़ हमारे आंखों के सामने हो उसको हम साक्षात कहते हैं। साक्षात प्रमाण है, साक्षात आज हमने भगवान को देखा, साक्षात हमारे सामने भगवान प्रकट हो गए। ऐसी चीज़ें हम जब कहते हैं, जब कोई भी वस्तु जो कभी दिखाई नहीं देती है लेकिन वो हमारे आंखों के सामने आ जाए, ठीक है, तो ये हो गया साक्षात। कहते हैं साक्षात सत्य प्रदीप अयम। अब ये उत्व संधि का भी हम नियम बता रहे थे ना कि ओ की मात्रा के बाद में अवग्रह का चिन्ह देखिए, समझ जाएगा कि वो जो ओ की मात्रा है वो हमारे विसर्ग के परिवर्तन से आई है। तो हम यहाँ पे कहेंगे कि साक्षात, ता को अलग करें, साक्षात सत्य प्रदीप, प्रदीप करने वाले, प्रज्वलित करने वाले, दीप्त करने वाले, ठीक है, यानी दीपक, सत्य को जलाने वाले, यानी सत्य को प्रदीप्त करने वाले, जलाना यानी भस्म करने वाली बात नहीं है, सत्य का प्रकाश चारों ओर फैलाने वाले, सत्य के दीपक के स्वरूप, सत्य रूपी दीपक के समान, यानी सत्य का जो प्रकाश है वो चारों ओर, कौन, किसके बारे में बात हो रही है? महात्मा गांधी की बात हो रही है, उनकी विशेषताएं आ रही हैं। तो कह रहे हैं जो महात्मा थे वो साक्षात सत्य प्रदीप अयम, अयम यानी ये, अयम। अब आगे देखेंगे अयम का अर्थ क्या होता है, यह। अब दीप्ते अखिल भारते, अखिल यानी संपूर्ण, अखिल का अर्थ क्या होता है? संपूर्ण भारत में, दीप्यते दीप्त कर रहे थे। अब दीप्त कर रहे थे, अब हम देखेंगे क्या कर रहे थे। अब आगे देखिए लिखा है स्व यानी अपने, बंधु नाम, बंधु यानी भाई, भाई जिसको हम भाई मानते हैं, भाई की तरह हमारे जो परिवार के जिसको अपना स्वयं अपना मानते हैं वही हमारा बंधु कहलाता है, ठीक है। बंधु बांधव किसको कहा जाता है? जिससे हम कैसा अपने भाई जैसा प्रेम रखते हैं, जिसके साथ में भाई बहन जैसा, परिवार जैसा जिसको मानते हैं, वो हमारे बंधुजन कहलाते हैं। तो कह रहे हैं स्वबंधु नाम। और गांधी जी के बंधु केवल उनके परिवार के नहीं थे, आश्रम में रहने वाले भी व्यक्तियों को वो अपना बंधु मानते थे और भारत के सभी जनों को भी वो अपना बंधु बांधव ही मानते थे, परिवारजन ही मानते थे। तो क्या कह रहे हैं? स्व यानी अपने, बंधु नाम यानी बंधुओं का। अब बंधुओं का भी हो सकता है, की भी हो सकता है और के भी हो सकते हैं कि उनकी नाम जो लगा हुआ है, नाम नाम षष्ठी विभक्ति का प्रत्यय होता है, ठीक है। षष्ठी विभक्ति में नाम और नाम लग जाता है शब्द रूपों में, और षष्ठी विभक्ति जिसमें लगती है उसमें का की की का अर्थ जोड़ना पड़ता है हमें। तो यहाँ कह रहे हैं स्व यानी अपने बंधुओं का। अब माँ को हलंत करना पड़ेगा क्योंकि नाम और नाम में जो माँ होता है वो हलंत में होता है। तो वहाँ से हमारे सामने, हमारे सामने माँ को जैसे ही हमने हलंत से अलग किया, माँ को विग्रह किया, तो माँ का क्या हुआ? वर्ण विच्छेदन, माँ में से अ बाहर निकला, क्योंकि इसके अंदर कौन सा स्वर छुपा था? आ छुपा था, तभी ये पूरा हुआ था, नहीं तो हमें आधा ही दिखता या ऐसा दिखता, ऐसा दिखता अगर उसमें आ नहीं लगा हुआ होता तो। तो अब जैसे ही हमने इसको आधा किया तो हमारे सामने अ निकल के आया जो अपाकुर्वन में जुड़ गया। तो अप, अप अलग हो गया, ठीक है, और कुर्वन अकुर्वन की बात आई। अब यहाँ पे अप अकुर्वन शब्द से अपाकुर्वन शब्द बन गया हमारा, ठीक है। मूल शब्द पता होना चाहिए भाई, तभी सही अर्थ जुड़ पाता है, नहीं तो उन बच्चों को लगेगा कि अब जैसे अप और अप उपसर्ग अकुर्वन, यानी क्री धातु में, क्री धातु को जब भूतकाल का बना रहे हैं तो अ उपसर्ग लगना स्वाभाविक है। जब अ उपसर्ग लग रहा है और उसमें अप हम प्रत्यय जोड़ रहे हैं तो एक अ पहले से यहाँ से लगा हुआ है, एक पा में जुड़ा हुआ है, दोनों को मिलाया सो बड़ा बड़ा अ बन गया, दीर्घ संधि। इसीलिए यहाँ पे हमें जो शब्द दिख रहा है वो क्या बना हुआ है? अपाकुर्वन। क्या बना हुआ है? अपाकुर्वन। अच्छा अच्छा, अप जो होता है वो क्या कहता है? विपरीतार्थक शब्द, यानी करना, अप लग जाने से उसका उल्टा कैसा निकल आता है, जैसे मान, मान का अर्थ तो क्या होता है? सम्मान, और अपमान क्या हो गया? उसी का सीधा विपरीतार्थक हो गया। तो कुर्वन यानी करना और अपाकुर्वन यानी दूर करना, उसका उल्टा हो गया, ठीक है। तो ये अपाकुर्वन जो शब्द बना है वो हमें क्या अर्थ, अप और अकुर्वन शब्द से मिलकर बना। क्री धातु में अप उपसर्ग लगा है और क्री धातु भूतकाल के अनुसार अपना रूप बना रही है, इसीलिए ये हमारी अपाकुर्वन बन गया, ठीक है। शब्द का मूल समझ में आ गया कि कहाँ से निकला। कह रहे हैं स्वबंधु नाम, अपने बंधुओं का अपाकुर्वन यानी दूर करके क्या, हृदयान मोह जम तमः, यानी मोह से जन्मे अंधकार को, किसके? हृदय से। अब हृदयान को फिर से हम अलग करेंगे तो ये बन जाता है हमारा हृदया। अब ये जो, जो न है, हमने बार अभी कई बार हम आपको भाई करवाते जाते हैं, मोहजम तमः, ठीक है। तो यहाँ पे जब दो म, दो अनुस्वार अनुनासिक वर्ण साथ में आ जाए, बार बार हम कहते हैं कि दो अनुनासिक जब आ जाते हैं तो समझ लीजिए कि ये वाला जो आधा अनुनासिक है वो अपने प्रथम वर्ण के परिवर्तन से आया है। तो इसको मूल रूप में परिवर्तित करने के लिए ना वर्ग का पहला अक्षर कौन सा होता है, ता, उसमें परिवर्तित कर देंगे तो ये हो जाएगा हृदयात, यानी हृदय से, मोह जब मोह से उत्पन्न तमह यानी अंधकार को, अंधकार को दूर करके। अब किसके, कौन थे? महात्मा गांधी साक्षात सत्य रूपी दीपक के द्वारा किसमें कह रहे हैं स्वबंधु नाम, अपने बंधुओं के हृदय से किसको? मोह से जनित तम को, यानी मोह का, अज्ञान का जो अंधकार है उसको सत्य रूपी दीपक के द्वारा क्या करते थे? दूर करते थे। और अयम ये किस कैसे हुए? बोले अखिल भारते, पूरे भारत में दीप्यते, दीप्त हुए। कैसे? सत्य प्रदीप के रूप में, सत्य के दीपक के रूप में कैसे हुए? हमेशा प्रदीप्त हुए, सभी जगह प्रकाशमान हुए। ठीक है, तो अब हम इसका अन्वय कैसे बनाएंगे? अन्वय का अर्थ होता है कि जो अभी हमें हम बता रहे थे कि स्वबंधु नाम सबसे पहले आया कि अपने बंधुओं के हृदय से मोह से जनित तम को दूर करके, ठीक है, तो यहाँ पर यहाँ इसका पहले अर्थ नहीं बन रहा है, अर्थ आ रहा है इस पंक्ति का, तो हमें पहले यहाँ के शब्दों को उठा के क्रम से लगा देना है। जिस क्रम में हम अर्थ बनाते हैं उसी क्रम में जमा देना अन्वय कहलाता है। तो यहाँ पे हम कहेंगे पहले स्वबंधु नाम, यानी अपने बंधुओं के क्या दूर करके, तो पहले दूर करके, पहले हम क्रिया पहले नहीं लगाएंगे, हम कहेंगे अपने बंधुओं के हृदय से, तो हम हृदयात मोहजम यानी अज्ञान से उत्पन्न, मोह क्या होता है? अज्ञान होता है, जस का अर्थ होता है जन्म, मोह से उत्पन्न तमह यानी अंधकार को, मोह से अज्ञान से उत्पन्न जो हृदय में किसके भाई अज्ञान रूपी अंधकार ही होता है हर व्यक्ति के अंदर, तो उसको दूर किसने किया? अपाकुर्वन यानी अप अकुर्वन, दूर किसने किया? वो कहेंगे गांधी जी ने। तो कहेंगे साक्षात अपने बंधुओं के हृदय से मोह से जनित तम को दूर करके साक्षात किसके रूप में? बोले सत्य प्रदीप, सत्य के दीपक के रूप में ये पूरे भारत में दीप्यते प्रकाशित हुए। ध्यान कीजिएगा, अन्वय में हमेशा कोई भी पंक्ति जब अंत हो रही होती है तो क्रिया उसके सबसे अंत में आती है। तो देखिए स्वबंधु नाम हृदय मोहजन जम मोहजम तमह अपाकुर्वन, क्रिया अंत। फिर साक्षात सत्य प्रदीप अयम अखिल भारतीय दीप्यते, क्रिया अंत में। ठीक है, यानी इसकी जो क्रिया है वो भी अंत में आएगी, इस इस पंक्ति में जो क्रिया है वो भी अंत में आएगी। ठीक है, अब जब अन्वय हम सही लगा लेते हैं तो अर्थ उसका निकालना हमारे लिए कैसा हो जाता है? चुटकियों का खेल। कि अपने बंधुओं के हृदय से मोह जम यानी अज्ञान से जम लिखा ना, ज, ज से जन्म, ठीक है, ऐसे याद रखिए। तो कह रहे हैं मोह जम यानी अज्ञान से उत्पन्न तम, तम किसको कहा जाता है? अंधकार को। तम किसको कहा जाता है? अंधकार को। तो कहते हैं तमह यानी अंधकार को अपाकुर्वन यानी दूर करते हुए साक्षात यानी बिल्कुल साक्षात यानी जिसका सत्य रूप हो। ऐसा नहीं है कि केवल हवा में बात कर रहे हैं, कह रहे हैं साक्षात सत्य रूपी सत्य प्रदीप, सत्य रूपी दीपक के समान ये ये अयम का अर्थ क्या होता है? यह यानी महात्मा गांधी अखिल, अखिल का अर्थ होता है संपूर्ण भारत में दीप्यते यानी प्रकाशित हैं। ठीक है, सारे सारे भारत में प्रकाशित है, सत्य रूपी दीपक के समान पूरे भारत में प्रकाशित हैं। कौन? ये महात्मा गांधी। ठीक है, अब यहाँ पे महात्मा गांधी के सत्य की बात बता रहे हैं कि उन्होंने सत्य का दीपक जला करके अपने बंधुओं के मन में जो अज्ञान रूपी अंधकार था उसको दूर किया उन्होंने, और सत्य रूपी दीपक के रूप में वो पूरे भारत में प्रकाशित है। सब जानते हैं कि सत्य पर चलने वाले हमेशा थे, हमेशा सत्य का पालन करने वाले, विषम परिस्थितियों में भी सत्य का पालन करने वाले महात्मा गांधी जी थे। ठीक है ना। चलिए अब आगे हम देख लेते हैं अपना श्लोक क्या कहते हैं। बलम सर्वबलेभ्यो अपि सत्यमेवा तिरिच्यते सत्यवान बलः श्रेयान सबलात् सत्यवर्जितात्। अब देखिए फिर से पहले हम शब्दों का अर्थ बताएंगे, अन्वय करेंगे, फिर अनुवाद पर आ जाएंगे। तो कह रहे हैं बलम यानी बल, ठीक है। बलम शब्द अब माँ हलंत या अनुस्वार है, को का भी अर्थ बताता है, और नपुंसकलिंग शब्द में क्या हो जाता है, प्रथमा में भी आता है। तो बल की बात कह दी, यानी बल यानी शक्ति, ठीक है, बल तो समझ में आता है। अब क्या कहते हैं, सर्व बलेभ्यः, सर्व यानी सभी, ठीक है, बलेभ्यः फिर से ओ की मात्रा है, विसर्ग में बदल दीजिए, आगे वाले अवग्रह को आ में बदल दीजिए, तो ये हो गया अपि। तो क्या हो गया, सर्वबलेभ्यः अपि यानी बल। अब कौन से बल की बात हो रही है देखेंगे हम। कहते हैं सभी बलों में, अब बलेभ्यः जो शब्द लिखा है, अब एभ्यः कहाँ आता है, एभ्य एभ्य नाम सु, ऐसे याद करवाए हैं। एभ्य एभ्य कहाँ आता है भाई, चतुर्थी और पंचमी विभक्ति में आता है। जहां पे किसी मूल शब्द में भ्यः अंत में लगाई हुआ दिखे तो समझना उसमें चतुर्थी और पंचमी विभक्ति लगी है। और अगर चतुर्थी है तो अगर चतुर्थी का ये भ्य जुड़ा हुआ है तो उसका अर्थ के लिए में लगाएंगे आप, यानी बल के लिए, बल में के लिए अर्थ जोड़ देंगे। और अगर ये भ्य पंचमी विभक्ति का है तो उसमें अलग होने वाले से की बात करेंगे, बलों से, या तुलना वाला भी से कौन सा होता है भाई, पंचमी का ही बनता है, कहते हैं बलों से। तो यहाँ पे हम के लिए का अर्थ देखें या से का देखें तो इस ये हम जब अर्थ बनाएंगे तब हमें पता चलेगा कि सभी बलों के लिए या सभी बलों से अपि यानी भी, अपि का अर्थ क्या हुआ, भी। सत्यमेव, सत्यम को अलग कीजिए तो एव अलग हो जाएगा, एव अलग हो जाएगा, वा को फिर से हम तोड़ेंगे तो हमारा किस संधि में टूटेगा भाई, दीर्घ संधि में। दीर्घ संधि में क्योंकि ए वा क्या, ए वा तो होता नहीं है, एव होता है, तो भाई उसमें से हमारा एक अ निकल रहा है, चाहे वो छोटा भी हो सकता है बड़ा हो सकता है, लेकिन हम पहले क्या करते हैं, छोटे ह्रस्व से शुरुआत करते हैं कि दोनों को भाई यहाँ पे देखें, ये लिखा है हमारे सामने सत्यमेवातिरिच्यते, ठीक है। अब यहाँ पे सत्यम को पहले हमने अलग किया तो ये हो गया सत्यम। जैसे ही माँ हलंत हुआ तो यहाँ से ए वा शब्द हमारे सामने लिखा। अब एवातिरिच्यते जो लिखा हुआ है, ठीक है, सत्यम अलग हो गया तो एवा को भी हमने तोड़ा, वा को तोड़ा तो वा में से हमारे पास क्या निकले, दो आ निकले, क्योंकि भाई बड़ा आ किससे मिलकर बनता है, वा को तोड़िए तो वा में से एक बड़ा आ निकल रहा है कि नहीं आ रहा, बड़ा आ निकल रहा है। अब इस बड़े आ को विग्रह कीजिए, बड़े आ को हमने विग्रह किया तो वो छोटे छोटे से भी मिलकर बना हुआ हो सकता है, बड़े बड़े से भी मिलकर बना हो सकता है, दोनों बड़े हो सकते, दोनों छोटे हो सकते, छोटा बड़ा हो सकता है, बड़ा छोटा हो सकता है, लेकिन दो आ के होने से आ बनना है ये तय है। तो यहाँ पे हमने क्या किया कि वा को पहले छोटा आ दिया तो एव हमारा बिल्कुल अका छोटे आ से एव जो बना वो हमारा सही एक क्या बन गया, हमारे सामने अव्यय निकल कर आ गया। एव का अर्थ होता है ही, ठीक है, सत्य ही। अब यहाँ पे इसका एक आ बचा हुआ है तो उसको हम छोटा वाला दे देते हैं, पहले नहीं होता तो हम बढ़ा देते। तो अतिरिच्यते यानी अतिरिक्त, सत्य के अतिरिक्त, तो कहेंगे बिल्कुल ठीक बात निकल रही कि सत्यम एव अतिरिच्यते यानी सत्य ही क्या है, बढ़कर है। सत्य अतिरिच्यते यानी बढ़ा है, बढ़कर है, किससे बड़ा है तो कहते हैं बलम। क्या कौन सा, सत्यम बलम यानी सत्य रूपी जो बल होता है, सर्वबलेभ्यः अपि सभी बलों से भी अतिरिच्यते बढ़कर होता है, ठीक है। सत्य रूपी जो बल होता है सभी बलों से, कहते हैं सर्वे बलेभ्यः अपि सभी बलों में, सभी बलों से सत्य रूपी जो बल होता है वही सत्य ही अतिरिच्यते, वही सबसे बढ़कर होता है। कहते हैं सत्यवान, जो सत्यवान का बल होता है, सत्यवान यानी सत्य पर चलने वाले जो व्यक्ति का बल होता है, श्रेयान यानी बड़ा होता है, किससे बड़ा होता है, सत्यवान बलः, सत्य रूप, सत्य का पालन करने वाले यानी सत्य का, का जिसके अंदर भाव हो, यानी जो हमेशा सत्य का आचरण करता हो, हमेशा सच का साथ देता हो, तो ऐसे सत्यवान का जो बल है वो श्रेय होता है यानी बड़ा होता है। किससे, सबलात यानी बल, बलवान व्यक्ति से। एक बलवान व्यक्ति है और सत्यवर्जितात, ऐसा बलयुक्त व्यक्ति जो सत्य से वर्जित हो, जो सत्य का कभी पालन नहीं करता हो, यानी यहाँ पे इसका अर्थ हो गया झूठा।
और इसका सत्यवान का अर्थ हो गया सच्चा। अब ये सरल तरीके से समझ में आ जाएगा। यानी सच्चे वाले, सच्चा जो व्यक्ति होता है, सच्चे वाले व्यक्ति का जो बल होता है, है ना, उसका बल कैसा होता है? श्रेय होता है। यानी सत्य का जो बल होता है वो श्रेय होता है, बड़ा होता है। किससे? बोले बलयुक्त तो झूठे व्यक्ति से। अगर कोई व्यक्ति झूठा है और वो बड़ा बलशाली है तो वो कमजोर है, वो बलवान नहीं है। भले ही देखने में कितना भी हिष्ट-पुष्ट बना रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन कहा है कि सत्यवान का जो बल होता है श्रेय होता है। श्रेय यानी श्रेष्ठ होता है। किससे? कहेंगे सत, सबलात, स यानी जिसके साथ में बल हो, यानी देखने में बड़ा बलवान है, बलवान है लेकिन सत्य से वो वर्जित है। जो सत्य से वर्जित है, भले ही वो सबली व्यक्ति हो, लेकिन फिर भी उससे जो सत्यवान व्यक्ति होता है वो श्रेयकर होता है, श्रेष्ठ होता है। यहाँ पे ये सत्य के लिए बात बताई गई है कि सत्य की महिमा क्या होती है, कैसे श्रेष्ठ होता है। तो उन्होंने कहा कि सर्वेभ्यः अपि सत्यम बलम एव अतिरिच्यते, सभी बलों स, सब ही, देखिए सर्व है, अपि भी लिखा है तो सभी हो गया, सभी बलों से सत्य बल ही कैसा होता है? बढ़कर होता है, सबसे बढ़कर होता है। सत्य वर्जितात् सबलात्, सत्य से वर्जित जो सबल व्यक्ति है वो सत्यवान अबलः श्रेयान, उससे सबलात्, से का अर्थ निकल रहा है, दोनों में है पंचमी विभक्ति लगी है, से का अर्थ निकल रहा है। कह रहे हैं सत्य से वर्जित भई भले ही बलशाली व्यक्ति हो, उससे सत्यवान जो अबल व्यक्ति होता है वो हमेशा कैसा होता है? वो श्रेय होता है। तो सत्यवान अबलः, यानी अब यहाँ पे क्या कह दिया? सबल, बल जिसके साथ में हो, अबल यानी जिसमें बल ना हो लेकिन वो सत्यवान हो। सत्यवान अबलः श्रेयान हमेशा श्रेष्ठ होता है। किससे? सबलात। जैसे अबला नहीं कहते, अबला नारी, यानी अबल, अबल शब्द पुरुष के लिए प्रयुक्त होता है और अबला क्योंकि नारी की बात हो रही है, स्त्रीलिंग शब्द है, तो वही अबल अबला बन जाता है, यानी जिसमें बल ना हो। ठीक है, तो वो अबल का अर्थ हो गया जिसके पास बल ना हो, सबल का अर्थ हो गया जिसके पास बल हो। तो कहते हैं सत्य से वर्जित सबलात से सत्यवान जो अबल व्यक्ति होता है वो श्रेय होता है, वो श्रेष्ठ होता है। ठीक है, चलिए हमने एक एक शब्द से आपको अर्थ बता दिए, अन्वय बता दिए। तो अब हम कहेंगे सभी बलों से सर्वेभ्य बलः अपि, यानी सभी जो शब्द है, भी शब्द यहीं पे अपि में यहीं से लग गया। सर्वबलेभ्य अपि, सभी बलों से, क्योंकि एभ्य लगा इसलिए से बता रहे हैं। सत्यम बलम, सत्य का बल कैसा होता है? सत्य का बल ही कैसा होता है? बढ़कर है, अतिरिच्यते यानी बढ़कर होता है।
सत्यवर्जितात यानी सत्य से रहित यानी झूठ बोलने वाले, सबल बलवान व्यक्ति से सत्य बोलने वाला अबल निर्बल व्यक्ति कैसा होता है? श्रेयान होता है, श्रेष्ठ होता है। ठीक है, तो ये यहाँ पर सत्य की महिमा बताई गई है इस श्लोक में। क्योंकि पहले, क्योंकि अब उन्होंने पहले पहले श्लोक का भाई दूसरे से संबंध कैसा निकल रहा है, उन्होंने ये कहा कि साक्षात सत्य रूपी दीपक के रूप में उन्होंने अपने बंधुजनों का क्या किया, सत्य रूपी दीपक बन के उन्होंने प्रकाशमान किया, सभी के जीवन के हृदय से अज्ञान रूपी अंधकार को दूर किया। और क्योंकि, क्यों किया ऐसा? क्योंकि जो सत्य रूपी जो बल होता है वो सभी बलों में श्रेष्ठ होता है। ठीक है, चलिए अब देख लेते हैं शब्दार्थ। लिखा हुआ है सत्य प्रदीपः यानी सत्य रूपी दीपक। अब दीप्यते यानी प्रकाशित होते हैं या होता है। अब होता है, देखिए शब्द जो है एक सम्मान वाले कोई व्यक्ति होते हैं तो उनको हम इस प्रकार से संबोधित नहीं करते हैं। हालांकि भाई पुस्तक जो भी कहे कहने दीजिए, लेकिन हम अपन एक सभ्य व्यक्ति हैं, अब शिष्ट आचरण करते हैं, तो कभी भी अपने सामान्य सूचक कोई भी व्यक्ति होते हैं तो उनके लिए हम ऐसे शब्द नहीं होते हैं। भले ही वो एक वचन है तो उसके लिए होता है लिखे कि दीप्यते यानी होता है, प्रकाशित होता है, लेकिन किसकी बात कर रहे हैं हम? महात्मा गांधी जी की बात कर रहे हैं। तो ऐसे चलते फिरते कोई बालक तो है नहीं कि हम उनके लिए कह देंगे लड़का है, ऐसा तो नहीं कहेंगे ना। तो हम कहेंगे प्रकाशित होते हैं, भले ही ते हैं जो शब्द हो जाता है वो बहुवचन में आ जाता है, लेकिन एक अब हिंदी में हम जब अपनी हिंदी भाषी हैं बात करते हैं तो इस प्रकार के प्रयोग करते हैं। ऐसे नहीं सोचना कि मैम बहुवचन का शब्द बोल रही हैं तो यहाँ पे तो दीप्यते एक वचन का है तो होता है तो सही है, होते हैं गलत होगा, तो वो एक हम बात करने की बात बता रहे हैं, नहीं तो ऐसा सोचो कि कुछ गलत <laughs> बोल रहे हैं। अपन किसी भी बड़े के लिए बात करते हैं तो हम कहेंगे हमारे पिताजी करते हैं, या कहोगे हमारे पिताजी करता है, ऐसा बोलोगे क्या? नहीं कहेंगे ना। हम कहेंगे हमारे पिताजी इस कंपनी में काम करते हैं। पिता एक ही है लेकिन उनके लिए भी आप कहोगे करते हैं, ते हैं लगाएंगे, है ना, भले ही वो एक ही वचन है। अखिल भारत यानी संपूर्ण भारत में, तमह यानी अंधकार, अपाकुर्वन यानी दूर करते हुए, सर्वबलेभ्य यानी सभी बलों से, अतिरिच्यते यानी बढ़कर है, श्रेष्ठ है। ठीक है, अब लिखा है सत्य वर्जितात, सत्य से वर्जित यानी सत्य से जो रहित हो, सबलात यानी बलवान से, अबलह यानी बलहीन और श्रेयान यानी श्रेष्ठ। अब यहाँ पर हम संदर्भ देख लेते हैं क्योंकि संदर्भ के साथ में भी आपको व्याख्या करने के लिए आ जाती है, ठीक है ना। लिखा, लिख दिया जाता है कि संदर्भ के साथ में आप इसकी मातृभाषा में व्याख्या करो, भावार्थ लिखो, या फिर संस्कृत में भी भावार्थ लिखने के लिए आ जाता है। अन्वय आता है तो अन्वय बता दिया, भावार्थ आ सकता है तो भावार्थ बता देते हैं, आपको हिंदी में भावार्थ आए तो वो बता देते हैं। अर्थात हम पाठ को पढ़ाने के साथ साथ चाहते हैं कि आपकी परीक्षा के लिए भी आप तैयार होते जाएं, ठीक है ना। तो हम लिखेंगे यहाँ पे संदर्भ में देखेंगे कि महात्मा गांधी की कार्यशैली और सत्य के महत्व को प्रकाशित करते हुए कहा गया है। पहले संस्कृत भावार्थ बताएंगे, उसी का हिंदी ट्रांसलेशन कर लो, अनुवाद कर लो, वही आपका भावार्थ हिंदी का बन गया।
कि प्रस्तुत श्लोकस्य भावो अयं वर्तते, प्रस्तुत श्लोक का भाव अयं वर्तते, यह है कि यत का अर्थ क्या हो गया? कि कि महात्मा गांधी सत्य सेवकः आसीत्, महात्मा गांधी सत्य के सेवक थे। स्व सत्य अहिंसा दीनाम व्रतानाम कारणत एव, अपने सत्य अहिंसा दीन व्रतानाम सत्य, अब यहाँ पे यहाँ पे इसको है ना थोड़ा सा आप मिला लीजिए साथ में, ठीक है। स्व यानी अपने सत्य हिंसा आदि नाम, हिंसा आदि नाम आदि व्रतानाम, व्रतों के कारणात एव, कारणादेव शब्द किससे मिलकर बना है? कारणात एव, कारण से ही। अपने सत्य अहिंसा आदि नाम, अहिंसा को अलग करें तो आदि नाम अलग हो जाएगा। हम नहीं कहते कि हमने कुछ बात बताई तो कहा राम श्याम आदि आदि लगा देते हैं क्या नहीं, इत्यादि और भी मतलब हैं, क्योंकि सत्य और अहिंसा व्रत में केवल दो ही नहीं थे, उनके नौ व्रत थे। तो क्या दिया? सत्य अहिंसा आदि नाम व्रतानाम, यानी सत्य अहिंसा आदि व्रतों के कारणात्, कारणात् एव कारण से ही संपूर्ण भारतीय प्रख्यातः आसीत्। वे पूरे अपने सत्य अहिंसा आदि व्रतों के कारण से ही संपूर्ण भारत में कैसे थे? प्रख्यात थे। ठीक है। सत्यम च सर्वबलेभ्यः श्रेष्ठ अतएव संसारे अनृतवादी, अनृतवादी बलिष्ठापेक्षया सत्यवक्ता निर्बलः श्रेष्ठः भवति। कहते हैं अपने सत्य अहिंसा आदि व्रतों के कारण से ही संपूर्ण भारत में प्रख्यात थे। और सत्यम च, और, और को पहले हम बोलेंगे फिर कहेंगे सत्यम, और जो सत्य था सभी बलों से श्रेष्ठ, सभी बलों से श्रेष्ठ है, अतएव इसीलिए ही संसार में अनृतवादी, अनृत, अनृत किसको कहा जाता है? झूठ को। अनृतवादी यानी अनृत को बोलने वाले बलिष्ठा, बलिष्ठ व्यक्ति भी अपेक्षा, बलिष्ठ के अपेक्षा सत्यवक्ता निर्बल श्रेष्ठ भवति, सत्य बोलने वाला निर्बल श्रेष्ठ होता है। ऐसा दोनों श्लोकों का भाव हमारा बन जाएगा। पहले का हमारा यहाँ तक आ जाएगा कि प्रस्तुत श्लोकस्य भावो अयं वर्तते यत् महात्मा गांधी सत्य सेवक आसीत्, स्व सत्य अहिंसा आदि नाम, इसको मिला लेंगे साथ में, आदि नाम व्रतानाम कारणिति, कारणदेव, कारणदेव कारणात् एव से मिलकर बना है, संपूर्ण भारते प्रख्यातः आसीत्। सत्यम च सर्वबलेभ्यः, और सत्य सभी बलों से श्रेष्ठम है, ये दूसरे वाले का भावार्थ निकल रहा है, ठीक है। सत्यम च सर्वबलेभ्यः श्रेष्ठम अतएव संसारे अनृतवादिनाम, अनृतवादी बलिष्ठापेक्षया।
सत्यवक्ता निर्मला श्रेष्ठ भवति। तो हिंदी में लिखेंगे तो हिंदी में इसी प्रकार से लिख देंगे कि प्रस्तुत श्लोक का भाव ये है कि महात्मा गांधी सत्य के पुजारी थे तथा अपने सत्य अहिंसा आदि व्रतों के कारण ही संपूर्ण भारत में प्रख्यात थे, जाने माने जाते थे। सत्य सभी बलों में श्रेष्ठ होता है तथा सच्चे निर्बल व्यक्ति का महत्व झूठ बोलने वाले बलशाली व्यक्ति की अपेक्षा अधिक होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से ये भाव आपका बन जाएगा। अब इस शब्दों से जुड़े हुए भाई संधि पूछ ली जाती है, तो संधि हमारी कैसी, जैसे लिखा हुआ हो साक्षात सत्य प्रदीपो अयम, तो साक्षात को ता से अलग कर दीजिए, ठीक है, संयोग से जुड़ा हुआ है और हमारे समाज से उसको जोड़ दिया है। फिर इधर कहेंगे सत्य प्रदीप मूल यहाँ पे हुई है एक उत्व संधि, तो हम कहेंगे प्रदीप विसर्ग में बदल दिया ओ की मात्रा को और अवग्रह को अ में परिवर्तित हमने करके लिख दिया साक्षात सत्य प्रदीप अयम। ठीक है, जैसा कि भाई पाठ हम अपने सातवें पाठ तक पहुंच चुके हैं, छह पाठ तक तो हमने स, सारी संधियां जब भी आती हैं हम बीच बीच में बताते ही जाते हैं, दसवीं में तो हमने पढ़ाई दी है इसीलिए आप लोगों को। दीप्यते अखिल भारत, ध्यान कीजिएगा कभी भी एक ही मात्रा के बाद अवग्रह हो, ओ की मात्रा के बाद अवग्रह का चिन्ह हो, समझ लेना। ओ की मात्रा को तो विसर्ग में बदलना है, ये तो स्वाभाविक बात हो गई, ये तो उत्व संधि का नियम हो गया। लेकिन एक ही मात्रा के बाद अवग्रह हो और संधि विच्छेद करने के लिए आ जाए तो आपको कुछ नहीं करना है, पूर्व रूप संधि का नियम होता है, एक ही मात्रा वाला पद जैसा का तैसा लिख दो और जो अवग्रह वाला शब्द हो उसको अ में परिवर्तित करके लिख दीजिए और ये आपका हो गया अवग्रह। इसको हमने सिर्फ अवग्रह को अ में परिवर्तित किया और हमारा विच्छेद हो गया। ठीक है, अब क्या लिखा है, स्वबंधु नाम संयोग हुआ है, माँ को हलंत किया तो अपाकुर्वन अलग निकल जाएगा। यहाँ कौन सा हुआ, कहेंगे हृदयान मोहजन, दो पांच अक्षर, पांचवे पांचवे दो अक्षर आ गए। बार बार हम ये समझाते हैं आपको, अनुनासिक वर्ण, दो आपको अनुनासिक वर्ण साथ में मिल जाए, ये लिखा हो, ठीक है, यहाँ पे भाई जरूरी नहीं है कि कैसे संयोग हो सकता है, संयोग तो कितनी प्रकार से हो सकता है भाई। इंगा है, इंगा के बाद में आपका इंगा भी आ सकता है, ठीक है, इंगा के बाद में हमारा कौन सा यहाँ भी आ सकता है, यहाँ भी लिखा हुआ हो सकता है, इंगा के बाद में अणा भी हो सकता है, इंगा के बाद में हमारा माँ भी हो सकता है, इंगा के बाद में हमारा ना हो सकता है। ये तो केवल इंगा की बात हो गई। यहाँ की बात करें तो यहाँ के बाद भी कोई भी पांचवा अक्षर हो सकता है, ना की बात करें तो ना के बाद भी कोई भी पांचवा अक्षर हो सकता है, ना के बाद कोई भी पांचवा अक्षर हो, माँ के बाद कोई भी अक्षर हो। तो बस सिर्फ हमें ये याद रखना है कि जो दो अनुनासिक वर्ण दिख रहे हैं, जो दो पांचवें पांचवें अक्षर दिख रहे हैं, उनमें से जो आधा वाला है, यानी जो आधा पहले लिखा हुआ है, उसको उसी वर्ग के पांचवें अपने पहले अक्षर में बदल दो। जैसे अगर आपको इंगा दिख जाए, ठीक है, इसके बाद में कोई अनुनासिक को फर्क नहीं पड़ता, तो इंगा को आपको केवल का में बदल देना है, ठीक है। यानी इसका जो पहला अक्षर, यानी ये वाली जो लाइन शुरू हुई थी, ये जब अंत में पहुंचा तो क ख ग घ इंगा, तो इंगा की लाइन शुरू किस अक्षर से हुई थी, का से हुई थी। तो सिर्फ आपको ये करना है कि इंगा दिख रहा है अगर आपको आधा, तो उसको का में परिवर्तित करना है। इया दिख रहा है तो उसको आपको चा में बदलना है। णा दिख रहा है तो आपको उसको टा में बदलना है। ये हमारी अनुनासिक संधि कहती है। ना दिख रहा है तो आपको उसको ता में बदलना है, और माँ अगर दिख रहा है तो आपको उसको पा में बदलना है, ठीक है। यानी ये विग्रह करने का, संधि करने का नियम क्या कहता है, संधि वाला नियम कहता है कि पहला अक्षर पांचवें में बदल जाता है, विग्रह कहता है पांचवा फिर से पहले में बदल जाएगा। जो जुड़कर परिवर्तित हुआ था उसको, उस परिवर्तन को हमने खत्म कर दिया, मूल रूप में लेकर आ गए। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, हृदयान और मोह, दो पांचवें अक्षर हो गए ना। तो पहला वाला अक्षर कौन सा है, ना। ना किस में होगा, अपने पहले अक्षर में, तो ना किस लाइन में आता है, ता की लाइन में, तो ये ता हो जाएगा, तो हो जाएगा हृदयात अलग हो जाएगा, मोह जम अलग बन जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे फिर से देखिए ओ की मात्रा और अवग्रह आ गया, तो ये हो गया सर्वबलेभ्यः और ये बन जाएगा अपि, ठीक है। संधि बेटा हम बार बार आप लोगों को इसलिए बताते हैं क्योंकि संस्कृत आप कभी भी पढ़ें, कभी भी पढ़ेंगे, मंत्र पढ़ेंगे, आप कभी भी कोई ग्रंथ पढ़ रहे हैं, कोई भी आप छोटी छोटी सी चीज़ें भी ले लें, दुर्गा कवच पढ़ते हैं, हम राम रक्षा स्रोत पढ़ते हैं, या कोई भी चीज़ पढ़ते हैं, जब भगवत गीता पढ़ने लगते हैं, तो अगर हमें संधि का ज्ञान होता है तो हम उन शब्दों का अर्थ समझ पाते हैं, है ना। नहीं तो संधि युक्त तो अगर पूरी एक लाइन एक ही शब्द पे ख़त्म हो गई, लेकिन आपको नहीं पता कि उसमें आठ शब्द हैं और आठों शब्द संधि से जुड़े हुए हैं या समास से जुड़े हुए हैं, तो अगर आपको संधि का नियम नहीं पता तो आप उसका अर्थ नहीं कर पाएंगे। तो आप हमेशा किसी भी शब्द को तोड़िए, संधि से विच्छेद कीजिए। संधि करना, संधि विच्छेद करना, दोनों चीज़ें हमने सिखाई हैं, सीखेंगे तो संस्कृत सरल हो जाएगी आपके लिए, ठीक है ना। यहाँ देखिए सत्यमेवातिरिच्यते, तो सत्यम को अलग किया, एव को अलग किया, अतिरिच्यते हमने पहले ही जब आपको पढ़ा रहे थे तभी इसका हमने विग्रह करके आपको बता दिया था। सत्यवान को अलग कीजिए, सत्यवान अलग हो जाएगा ना, हमारा हलंत में परिवर्तित हो गया तो उसमें से हमारा अबलह शब्द अलग हो जाएगा। यानी सत्य बोलने वाले के क्या होता है, अबल। सत्य बोलने वाला जो अबल यानी बिना बल वाला भी व्यक्ति हो, लेकिन वो कैसा होता है, श्रेयान, श्रेय होता है एक बलवान व्यक्ति से, ठीक है। चलिए अब, अब आगे देख लेते हैं पद परिचय, शब्द रूप आधारित देखना है। अखिल भारती, तो भारत अकारांत शब्द हो रहा है हमारा। सप्तमी विभक्ति में एक वच, भाई एक ही मात्रा कहीं देखे समझ जाइएगा कि अकारांत शब्द में एक ही मात्रा सप्तमी विभक्ति एक वचन में आती है। स्वबंधु नाम, नाम नाम षष्ठी का बहुवचन है, स्वबंधु मूल शब्द है, षष्ठी के बहुवचन में नाम और नाम लग जाता है। आत कहाँ लगाया जाता है? बोले पंचमी विभक्ति के वचन में। हृदय मूल शब्द हो गया, पंचमी विभक्ति के वचन में हृदयात हो गया। मन तमह, तमह मनः तपः, तो ये सकारांत जो शब्द होते हैं मनस तपस, ठीक है, मनस हो गया, तपस हो गया, तमस हो गया, सकारांत शब्द में विसर्ग जो होते हैं वो प्रथमा और द्वितीया के एक वचन में आते हैं, ठीक। अब क्योंकि यहाँ पे द्वितीया का भाव आ रहा था कि तम को, अंधकार को, इसलिए यहाँ पे हमने आपको द्वितीया का एक वचन बोला है। सर्वबलेभ्यः, अब क्योंकि एभ्य शब्द भी देखिए चतुर्थी पंचमी में दोनों में आता है, लेकिन हमारे श्लोक में सी का अर्थ बताने के लिए पंचमी वाले एभ्य का प्रयोग किया गया है। अब यहाँ लिखा है सत्यवर्जितात, सत्यवर्जित मूल शब्द हो गया, आत कहाँ आएगा? पंचमी के एक वचन में। आपके शब्द रूप बन गए। ऐसा नहीं है, थोड़े से हम बार बार कहते हैं कि मूल शब्द अगर याद कर लें हमने, अकारांत आकारांत इकारांत उकारांत, एक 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 शब्द याद कर लीजिए, हजारों याद हो जाते हैं साथ में। अब पद परिचय में धातु देख लेते हैं कि दीप्यते, तो दीप मूल धातु में जब हमारा लट लकार, क्योंकि ए ए ते ए ते अंते कहाँ आता है? आत्मनेपद के अनुसार जब रूप बनते हैं तब आता है, तो प्रथम पुरुष एक वचन में ते आ गया, ठीक है। अतिरिच्यते, अति उपसर्ग पूर्व में जब ऋच धातु होती है तो अतिरिच्य हो जाता है, लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में हम अतिरिच्यते, वही ते एते अंते आत्मनेपद में बनता है इसका रूप, ठीक है। समास लिख लेते हैं कि सत्य प्रदीप, क्या समास विग्रह क्या होगा? कहेंगे सत्य रूप प्रदीप यह सा, सत्य के रूप में जो प्रदीप्त हो उसको सत्य प्रदीप कहते हैं। अखिल भारती, तो अखिल शब्द भारत शब्द की क्या बन रहा है, विशेषता बना रहा है, तो अखिल शब्द में भी हम सप्तमी विभक्ति लगा देंगे। सर्वबलेभ्यः यानी सर्व शब्द भी बलों की क्या बन रहा है, विशेषता बना रहा है, तो बलेभ्यः शब्द में चतुर्थी या पंचमी का रूप है, तो सर्व शब्द भी चतुर्थी पंचमी का बन के सर्वेभ्यः बन जाएगा। सत्यवर्जितात, सत्य से वर्जित, तो सत्यम वर्जितम येन तस्मात्, सत्य से वर्जित जिसके द्वारा सत्य को वर्जित किया गया हो, तस्मात्, तस्मात् तात के अनुसार पंचमी विभक्ति है ना, इसलिए तस्मात् शब्द लगा दिया गया, ठीक है ना। तो यहाँ सत्यम वर्जितन येन, जिसके द्वारा सत्य को वर्जित किया जाता हो, तो सत्य वर्जितात और तस्मात् शब्द लग जाने से उसमें से का भाव जुड़ जाएगा, ठीक है। चलिए अब प्रत्यय देख लेते हैं अपाकुर्वन। अब उपसर्ग पूर्वक क्री धातु में जब शत्रु प्रत्यय लग जाता है तो अपाकुर्वन बन जाता है, ठीक है। अच्छा देखिए, जो अपाकुर्वन जो शब्द है, है ना, वो हमारा कुर्वन क्री धातु के लंगलाकार में भी कुर्वन बन जाता है धातु में, है ना। अकुर्वन हमारा कहाँ बन जाता है, लंगलाकार में भी बन जाता है। और क्री धातु में जब शत्रु प्रत्यय लगता है तब भी कुर्वन बनता है, ठीक है ना। अब क्योंकि भाई शत्रु प्रत्यय लग जाने से भाई अर्थ अलग हो गया, यानी करके, इसमें अर्थ क्या होता है, अपाकुर्वन यानी दूर करके, ठीक है। और अगर भूतकाल वाला अगर होता तो उसमें हम बहुवचन का रूप लगाते हैं, यानी दूर करते हैं। अपाकुर्वन का अर्थ, भाई कुर्वन का अर्थ क्या हो जाता है, करते थे, करते थे, था थी थी की बात आ जाएगी। तो इस प्रकार से ये जो अपाकुर्वन शब्द है वो अप उपसर्ग पूर्वक में जब क्री धातु में लगाया गया तो उसमें हमारा क्षति प्रत्यय से रूप बना हुआ है। भूतकाल वाला अब अकुर्वन वाला नहीं है, क्षति प्रत्यय वाला है। सत्यवान, तो सत्य में जब मानवान देखे मतलब प्रत्यय की बात हो रही है, तो जब देखे क्रिया में कृदंत लगते हैं प्रत्यय हमारे, और भाई मतुप हो गए, मतुप हो गया, और जो गी प्रत्यय हो गया, टा प्रत्यय हो गया, स्त्री प्रत्यय हो गया, मतुप एक हमारा तद्धित प्रत्यय जो शब्दों में जुड़ता है। तो सत्य कोई क्रिया नहीं है, ये एक शब्द है, संज्ञा शब्द है, सर्वनाम शब्द, संज्ञा सर्वनाम शब्दों में जो जुड़ते हैं वो वैसे तो मूल संज्ञा में ही जुड़ा जोड़े जाते हैं, तो इसमें जुड़ने वाले वो तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं हमारे, ठीक है ना। तो सत्य में मतुप जुड़ा हुआ है, मतुप एक तद्धित प्रत्यय है और प्रथमा विभक्ति एक वचन में सो मान हमारा वान, मान या वान सत्यवान बन गया, ठीक है। भवान की तरह इनके रूप बनते हैं। मतुप प्रत्यय करवाए हैं, आप देखेंगे सब स्पष्ट हो। अब चलते हैं हम अपने अगले श्लोक को पढ़ेंगे। लिखा है तदीय चरंती धर्मेण प्रजा वा राज्य शासकः समृद्ध जायते तेषाम अन्येषाम तु ध्रुवो क्षयो ध्रुवः। कहते हैं तत् वह, अब ये ये का अर्थ होता है जो आचरंती। अब चर जो धातु होती है, चर धातु के कई अर्थ निकलते हैं। चर का अर्थ चरना भी होता है, यानी जो चौपाए होते हैं भाई, पशु होते हैं जो चलकर खाते हैं, वैसे चर का अर्थ होता है चलना, ठीक है। चल का, चर का अर्थ क्या होता है, चलना, यानी जो चलायमान है वो चर धातु से उसको दर्शाया जाएगा। अब चलने के लिए हम कहते हैं हम तो सत्य पर चल रहे हैं, है ना, हम सत्य पर चल रहे हैं, तो सत्य पर चलते नहीं है, लेकिन हम उसका अनुसरण करते हैं, हम, हम उसको अपने जीवन में लाते हैं, ठीक है ना। तो चर का अर्थ यानी चलायमान, जो चीज चल रही है, ठीक है। अब चरना यानी चल के खाते हैं, इसीलिए उसमें चरना भी का अर्थ भी चर से ही हम लगाते हैं, ठीक है। अजाह तृणम चरंती, यानी जो कौन है, अजाह यानी बकरियां हैं, वो क्या तृणानी खादंती या चरंती, तृणकों को खाती हैं या चरती हैं, ठीक है। तो चरंती चरने के लिए आता है, चलने के लिए भी आता है, और आचरण करने के लिए भी चरण, चर धातु का प्रयोग किया जाता है। यानी अब यहाँ पे देख, वही चरने किसकी बात आ रही है, अब यहाँ पे धर्मेण, धर्मेण चरंती, धर्म से एन लगा है, तृतीया विभक्ति है, तो से या के द्वारा का अर्थ निकलेगा। हम कहेंगे धर्मेण यानी जो, ये यानी जो, अब जो कौन, राज्य शासका यानी राज्य के शासक। अब राज्य पर शासन करने वाले कोई भी हो सकते हैं, राज्य पर शासन करने वाला राजा होता है। और अब भाई, अब राजा की बात नहीं कही गई तो अब वर्तमान काल की बात कहें तो राजे गए, राजवाड़े गए, सब बातें हो खत्म। राजा की जगह अब कौन करते हैं, नेता लोग करते हैं, ठीक है, यानी जो राज्य पर शासन करते हैं। तो कहते हैं जो राज्य शासक या फिर प्रजा, या, ये वा का अर्थ क्या होता है? या। जो राज्य शासक या फिर प्रजा धर्म से आचरण करते हैं, तेषाम, तेषाम को मां से हालांकि यानी उनका क्या होता है, उनका या उनकी समृद्धि। हमने विसर्ग कहाँ से लगा दिया, मन से नहीं, ये जो रा था इसको हटा के रत्व संधि से आया था उसको हटा करके हमने यहाँ कह दिया समृद्धि ही जायते, उनकी हमेशा समृद्धि होती है, वो हमेशा उन्नति करते हैं। ठीक है, यानी ये, यानी जो क्या करते हैं, जो राज्य शासक, राज्य शासक या प्रजा धर्म से आचरण करती हैं, उनका, उनकी हमेशा ही क्या होती है, समृद्धि जायते, उनकी हमेशा क्या होती है, समृद्धि होती है, उनकी हमेशा उन्नति होती है। अब जैसे ही माँ को हलंत किया तो यहाँ आ जाएगा अन्येषाम तु, और अन्यों का तो क्षयो ध्रुवः, निश्चित ही क्षय निश्चित है। क्षय का अर्थ क्या हुआ, क्षय होना, घटना, कम होना, विनाश होना। ठीक है, और अन्यों का तो विनाश ध्रुव यानी निश्चय है। ध्रुव का अर्थ क्या होता है, निश्चय। ठीक है, तो कहते हैं ये धर, ये धर्मेण प्रजा व राज्य शासिका चरंती, जो ये प्रजा व राज्य शासका, जो प्रजा या राज्य शासक धर्मेण चरंती, धर्म के द्वारा आचरण करते हैं, समृद्धि जायते। तो पहले हम कहेंगे तेषाम समृद्धि जायते, उनकी हमेशा समृद्धि होती है, और अन्येषाम तो क्षयो ध्रुवः, और अन्यों की तो हमेशा विनाश होता है, यानी जो धर्म से आचरण नहीं करते हैं और वो विनाश को प्राप्त करते हैं, ये निश्चित बात है। ठीक है, चलिए तो अन्वय में हम कहेंगे ततीय राज्य का वह, अब वह की बात आ रही है, फिर की बात भी क्या देखें तो जो राज्य शासक या प्रजा धर्म से आचरण करते हैं तेषाम समृद्धि जायते, अन्येषाम तो क्षयो ध्रुवः, जो हमने पहले आपको बता दिया। ओ की मात्रा उतो संधि से आई है, तो जब अन्वय करेंगे तो संधि जहाँ होती है उनको हम क्या करते हैं, विग्रह करके ही अन्वय में लिखते हैं। हर शब्द को अपने मूल रूप में लिखा जाता है, तो अन्वय यही कहलाता है। तो कहेंगे जो राज्य पर शासन करने वाले राजा या फिर नेता आदि या फिर जो प्रजा होती है धर्मपूर्वक आचरण करते हैं, उनकी हमेशा उन्नति होती है। इसके विपरीत आचरण करने वालों का हमेशा, अन्यों का तो हमेशा विनाश होता है, वो निश्चित है। ध्रुव यानी निश्चित है। अब चलते हैं हम अगले अपने श्लोक पे लिखा है इति तत्र भवान गांधीराख्याति, गांधीराख्याति सहवासिना अनुयायी जनांश्च अन्यान वचसा लिखतो अपि वा। ठीक है, तो यहाँ क्या लिखा है, इति तत्र भवान, आपको गांधी, भवान यानी भवान का अर्थ क्या होता है, भवत शब्द आपके लिए प्रयोग होता है, भवत का अर्थ क्या होता है? आप, ठीक है। अब आप गांधी की बात कर रहे हैं कि भवान यानी आप वहां, किसकी बात, अब आश्रम की बात कर रहे हैं कि वहां आप गांधी जी को, आपको आख्याति, ये जो र है हमने क्यों इसका लोप किया, क्योंकि जो र है वो आया है विसर्ग से, रतु संधि से, और र में से आ को बाहर निकाल दे तो ये हो जाएगा आख्याति, आख्यान करते थे, समझाते थे, ठीक है। सहवासिना, सहवासियों को, च और अन्यान अनुयायी जनांश्च, और अन्य अनुयायी जनों को भी, अन्य जो अनुयायी थे उनको और सहवासियों को भवान गांधी, आप जो गांधी जी हैं वो क्या करते थे, वचसा लिखितो अपि वा, चाहे वाणी हो या लेखन से भी, वाणी से या लेखन से क्या करते थे, अपने अनुयायियों को और किस किनको, सहवासियों को समझाते थे, यही आख्यान करते थे, यही समझाते थे कि जो प्रजा या राज्य से जो शासक होते हैं, राज्य का शासन करने वाले होते हैं, वो अगर धर्म का आचरण करते हैं तो वे सदैव उन्नति करते हैं, बाकी सभी का तो क्षय निश्चित हो जाता है। तो यही चीज़ को इति ऐसा तत्र वहां पर जो कौन, गांधी जी, वो सभी को, किनको, अपने सहवासियों को, अपने साथ में रहने, सह यानी साथ में, वासिना यानी रहने वाले, साथ में रहने वाले व्यक्तियों को और अनु अन्य जो अनुयायी थे साथ में रहने वाले थे उनको भी, और जो अन्य अनुयायी जो उनका अनुसरण करते थे, जो उनकी बात को मानते थे, उनको अपने वचनों से और लेखों के द्वारा यही समझाते थे, इति ऐसा ही समझाते थे, ठीक है। तो ये आपका क्या बन जाएगा भाई, श्लोक का अर्थ हो जाएगा, अन्वय क्या होगा, इति तत्र भवान गांधी ही सहवासिना अन्यान अनुयायी जनांश्च वचसा लेखतः अपि वा आख्याति, वचनों और लेखों से समझाते थे किसको, वही बात जो पहले कह दी गई है कि धर्म का आचरण करना चाहिए जिससे कि उन्नति होती है, ठीक है। इसी बात को वो अपने धर्म के आचरण को सभी सहवासियों को और अनुयायियों को सिखाते थे, ठीक है। तो धर्मेण यानी धर्मपूर्वक, चरंती यानी आचरण करते हैं, राज्य शासक यानी राज्य पर शासन करने वाले, क्षय का अर्थ होता है नाश, ध्रुव का अर्थ होता है निश्चय। तत्र भवान यानी सम्मान सूचक संबोधन के लिए है तत्र भवान यानी वहां पर जो भवान यानी आप, कौन, गांधी, ठीक है। आख्याति यानी बताते थे, समझाते थे, वचसा यानी वचनों से, उपदेश से, लेखता यानी लेखों से।
गांधी किस प्रकार अपने अनुयायियों को संबोधित करते थे यह यहाँ बताया गया है। तो पहले भावार्थ में हम पहले श्लोक का भावार्थ भी देखेंगे, फिर दूसरा का देखेंगे। प्रस्तुत श्लोकस्य भावो अयं वर्तते। प्रस्तुत श्लोक का भाव यह है कि यत गांधी धर्मपूर्वक आचरणाय प्रेरयति। गांधी जो हैं वो धर्मपूर्वक आचरण के लिए प्रेरित करते थे। मानवः मानवः धर्मेण एव उन्नति प्राप्तुं शक्नोति। मानव जो है वो धर्म के द्वारा ही उन्नति प्राप्त कर सकता है। अधर्मिण तो विनाशः निश्चित, और अधर्मियों का तो विनाश निश्चित ही होता है। तथ्यम इदम, इस तथ्य को गांधीना गांधी के द्वारा स्वलेख ही अपने लेखों के उपदेशैश्च और उपदेशों के द्वारा अवबोधितम बताया गया। ठीक है, चलिए प्रस्तुत श्लोक का भाव यह है कि गांधी ने धर्मपूर्वक आचरण पर बल दिया और बताया कि मनुष्य धर्म से ही उन्नति प्राप्त कर सकता है, अधर्मी का तो विनाश निश्चित है। यही बात गांधी ने अपने लेखों और उपदेशों के माध्यम से समझाई। ठीक है, अब समृद्धि जायते तो समृद्धि ही जायते से मिलेगा। आगे लिखेंगे तेषाम अन्येषाम, तो तेषाम को अलग कीजिए तो यहाँ पर पहले ही हमने बता दिया कि ये रत्व संधि का नियम है। यहाँ पर हमारी कौन सी आई है, विसर्ग के स्थान पर रा का आगमन हुआ है। क्यों? क्योंकि विसर्ग के पहले आ के अलावा कोई दूसरी मात्रा हो, इसको छोड़ के कोई दूसरा स्वर हो, ठीक है, और पी-, पीछे तीसरा चौथा पांचवा अक्षर हो, यानी किसी भी व्यंजन वर्ग का, का वर्ग का, चा वर्ग, टा, ट, त, प, क, च, ट, त, ये पांचों वर्ग में से तीसरा चौथा पांचवा जो अक्षर होता है, अब कैसे मानोगे आप? का वर्ग का तीसरा अक्षर कौन सा होता है? क ख ग, क ख ग घ इंगा, यानी ग, ग हो, घ हो, इंगा हो। चा वर्ग का जा हो, झा हो, या हो। टा वर्ग का डा हो, ड, ड ढ णा हो, ठीक है। ता वर्ग का द ध न हो। पा वर्ग का ब भ म हो। तो वही तीसरा चौथा पांचवा अक्षर समझ में आया, तीन चार पांच हो, या अलावा ह हो या फिर अ हो, तो फिर हमारा, या फिर कोई स्वर हो तो हमारा विसर्ग रा में बदलता है, तो वही रत्व संधि का नियम लगा है। तेषाम अन्येषाम में से तेषाम को माँ हलंत कीजिए तो अन्येषाम अलग निकाला जाएगा। ध्रुवो क्षयो, ओ की मात्रा कहाँ से आई है? देखिए उत्व संधि से। यहाँ पर भी ध कौन सा अक्षर है? तीसरा चौथा पांचवा में से कौन सा है? तो कहेंगे त थ द ध, चौथा अक्षर है, चौथा अक्षर है। तो आप कहेंगे यहाँ तो रा में बदला था, यहाँ पे, यहाँ पे विसर्ग ओ की मात्रा में क्यों बदला? क्योंकि इसके पहले की मात्रा देखिए, यहाँ पर छोटी की मात्रा है और यहाँ पे आ की मात्रा है। पीछे वाले अक्षरों रत और उतु के समान होते हैं, लेकिन आगे वाली मात्रा परिवर्तन करवा देती है। अगर आगे, आगे आ को छोड़ के कोई मात्रा है तो विसर्ग रा में बदल जाता है, और अगर आ, विसर्ग के पहले केवल आ है किसी भी व्यंजन में तो वो कैसा रहता है, ओ की मात्रा में बदल जाता है। गांधी राख्याति फिर से देख लीजिए, गांधी मात्रा है, ई की मात्रा है, यहाँ पे भले ही स्वर आ जाए तो किसमें बदलेगा? रत्व संधि में बदलेगा। अब यहाँ पे अनुयायी जनान अलग कर दीजिए तो चा हमारा अलग निकल जाएगा, चा में से भी अन्यान है तो बड़े आ की, बड़े आ को फिर से हमने विग्रह किया, दीर्घ संधि से एक आ इसको दे दिया, एक इसको दे दिया, तो अन्यान से अलग हो जाएगा। लिखित तो अपि ओ की मात्रा है, विसर्ग में बदल दीजिए, अवग्रह है अपि में बदल दीजिए, उत्व संधि के नियम से टूट गया। ले दे के भाई संधियां तो हम करवा चुके हैं, थोड़ा सा प्रयास कर लीजिए तो सब चीज़ें सरल हो जाएंगी। अब देखिए धर्मेण शब्द एन कहाँ आता है? धर्म मूल शब्द है, अकारांत शब्द है, तो एन कहाँ आता है? तृतीया के एक वचन में आता है। प्रजाह, तो प्रजा आकारांत शब्द है, बड़े आ की मात्रा के साथ में विसर्ग कहाँ आता है? प्रथमा के बहुवचन में, तो ये लिख दिया। तेषाम तत् शब्द का शाम आम नाम दिखे समझ जाइए षष्ठी के बहुवचन की बात हो रही है। अन्य शाम, तो अन्य शब्द में भी भाई कहाँ से आता है? अन्य के भी सर्वनाम शब्द है। एशाम कहाँ आता है? हमने बताया ना, नाम नाम शाम ये सब कहाँ के हैं? षष्ठी के बहुवचन के हैं। सहवासिनः, सहवासिनः, सहवासिन नकारांत शब्दों में विसर्ग कहाँ आता है? हमारे द्वितीया के बहुवचन में। अब लिखा है अनुयायी जनान, तो अनुयायी जन अकारांत हो गया, आन कहाँ आता है? द्वितीया के बहुवचन में आता है। वचसा, ठीक है, मनसा कर्मणा वचसा, तो वचस सकारांत शब्द है तृतीया के एक वचन में। मनस हो गया, वचस हो गया, तमस हो गया, इनके रूप बिल्कुल समान बनते हैं, सकारांत एक जैसे बनते हैं, स से अंत होने वाले शब्द होते हैं। तृतीया के एक वचन में स वही सकारांत सा हो जाता है, तो मनसा वचसा, ठीक है, इस प्रकार से तमसा। अब धातु देख लेते हैं, चरंती कहाँ? चर है, तीतः अंति कहाँ आता है? लट लकार प्रथम पुरुष के बहुवचन में। जायते, जा जन मूल धातु होती है, उसके भाई ते एते अंते यानी आत्मनेपद के अनुसार रूप चलते हैं, तो प्रथम पुरुष एक वचन लट लकार में ते बन जाता है। आख्याति, ख्या धातु आंग उपसर्ग पूर्व, आंग उपसर्ग में ङ हट जाता है, आ केवल शेष रह जाता है, तो आख्या धातु रूप बना। लट लकार प्रथम तीतः अंतिम लट लकार में ही बनते हैं प्रथम पुरुष के एक वचन में। समास, समास यानी राज्य शासक देख लेते हैं, राज्य का शासक। अब जैसे ही हमने कहा राज्य शासक, तो इसका अर्थ क्या निकला? राजा, राज्य का शासक यानी राजा, राज्य पर शासन करने वाला। तो राज्य शब्द में काकी के का अर्थ जुड़ रहा है, इसीलिए बस विग्रह करते समय में क्या करेंगे, राज्य शब्द में षष्ठी विभक्ति लगा देंगे, सो काकी के का अर्थ बन जाएगा और शासका लिख देंगे, यानी राज्यस्य शासकः, षष्ठी तत्पुरुष समास के अनुसार विग्रह हो गया।
अनुयायी जनः, जन शब्द की विशेषता है कि कैसे जन, अनुयायी। तो जनान में हमारे शब्द पास क्या है, द्वितीया का बहुवचन है, तो अनुयायीन शब्द में भी द्वितीया का बहुवचन लगा देंगे, दोनों में समान विभक्ति लगा देंगे, ये विशेषण विशेष्य बन के कर्मधारय समास बन जाएंगे। प्रत्यय हमारा लेखतः, तो तह कहाँ आता है, तसिल प्रत्यय में। किसी भी मूल शब्द में आपको तह शेष दिखे, समझ जाना कि ये तसिल प्रत्यय से आया है, तो लेख मूल शब्द में तह तसिल से आया। समृद्धि ही, तो रिद, रिद धातु में सम उपसर्ग तो समृद्ध हो गया। धी कहाँ से आएगा, इक्तिन प्रत्यय से। छोटी की मात्रा कहाँ से आती है, इक्तिन प्रत्यय से। चलिए अब देख लेते हैं हम अपने अगले श्लोक को। महात्मा प्राह यानी महात्मा जी कहते हैं, महात्मा कहते हैं, महात्मा गांधी कहते हैं कि अधर्ममपि दृष्ट्वा या प्रतिबद्धुम न वांछति सत्ये सति सत्यपि यो भीत्या न च तत् प्रतिपद्यते। कहते हैं अधर्मम अपि दृष्ट्वा, अधर्म को, अधर्मम यानी अधर्म को, अपि अधर्मम को अलग कीजिए तो अपि हमारे सामने अलग निकल आएगा। कहते हैं अधर्मम अपि, यहाँ से अपि यानी अधर्म होते हुए भी, अधर्म को कैसा करते हुए, दृष्ट्वा, दृश्य यानी देख कर, त्वा यानी कर या करके, देख करके भी, अधर्म को देख करके भी, जो यह यानी जो, प्रतिबद्धुम न वांछति यानी नहीं इच्छा करते हैं क्या करने की, प्रतिबद्धुम। कहीं कहीं पे बंधुम भी आया हुआ है, कहीं कहीं पे भाई मूल तो बंद धातु होती है, ठीक है, बंध में एक तो प्रत्यय लग जाता है तो बद्ध बन जाता है, ठीक है, तो ये भाई कहीं कहीं पे ना भी आया हुआ है और कहीं पे नहीं होगा, तो मूल शब्द हो रहा है कि प्रतिबद्धुम यानी जो रोकने, प्रतिबद्धुम न वांछति जो रोकना नहीं चाहते, रोकने के लिए नहीं इच्छा रखते हैं, अधर्म को देख कर भी, यह यानी जो, जो अधर्म को देख कर भी, अधर्म देख रहे हैं उसको देख कर भी रोकने के लिए इच्छित नहीं होते हैं या जो रोकना नहीं चाहते हैं, और कहते हैं सत्य सत्यपि यो भीत्या यानी जो और जो भीत्या डर के कारण, ना च तत् प्रतिपद्यते यानी सत्यपि सत्य होने पर भी, सत्य के सत्य होने पर भी, उस सत्य के सत्य होने पर भी, जो सच बात है वो सही है होने पर भी, यह यानी जो, ये भी हमारा यह बनेगा, ठीक है, ओ की मात्रा विसर्ग, यानी जो भीत्या डर से, तत् उसको, और उसको क्या करते हैं, ना प्रतिपद्यते, उसका प्रतिपादन नहीं करते हैं। जो लोग अधर्म होते हुए भी, अधर्म को देखकर भी उसको रोकने की इच्छा नहीं करते हैं, और जब सच डर के कारण सत्य के सत्य होने पर भी उसको नहीं प्रतिपादन करते हैं, यानी सच बात को नहीं कहते हैं, तो उनका क्या होता है, आगे वाला श्लोक हम पढ़ लें तो इससे क्या आपको दोनों श्लोकों का फिर अन्वय अर्थ हम साथ बता देंगे। तो कह रहे हैं, आगे कह रहे हैं, और जो लोग ऐसा नहीं करते हैं तो कहते हैं क्लीबयोः, क्लीबयो यानी कारण, क्लीबय, क्लीबयः मूल शब्द हो गया, ठीक है। तो कह रहे हैं कायरों, दोनों, अब दो की बात हो रही है, कहते हैं तयोः, तयोः क्लीबयोः, उन, उन कायरों का, उन दोनों कायरों का कहते हैं उभयोः। और यहाँ से भाई रा को अलग कीजिए, हमने ये ओ की मात्रा को अलग कर दिया तो ये हो गया हमारा क्लीबयोः, यहाँ से हो गया ओ, यहाँ पे कौन सी भाई क्लीबयोः में रा जो है विसर्ग में बदला, और यहाँ हो गया उभयोः यानी दोनों का, तयोः उन दोनों का ही कहते हैं च अपि, उन दोनों का भी क्या होता है जीवनम निष्फलम, उन दोनों का ही जीवन निष्फल होता है। यानी धर्म को देख कर भी जो कैसे होते हैं, अधर्म को रोक, अधर्म को देखकर भी उसको रोकते नहीं है, ठीक है। सत्य होने पर भी सत्य को नहीं बोलते हैं, डर के कारण, डर के कारण सत्य नहीं बोलते हैं। और कहते हैं स्वार्थ नाश भयात, स्वार्थ नाश भयात यत तौ रक्षतौ अनृत जीवनम। अब कहते हैं जो झूठ बोलते हैं, कहते हैं रक्षतौ, वे दोनों कैसे होते हैं भाई, उन दोनों का जीवन व्यर्थ है। जो क्या कहते हैं स्वार्थ नाश, अपना स्वार्थ, हमारा स्वार्थ, अपना स्वार्थ खत्म ना हो जाए, मतलब अपना मतलब सिद्ध हो रहा है वो काम कर लेंगे, उसके होने से तो अन-, अनृत जीवन यानी झूठे जीवन की रक्षा करते रहते हैं। उनका जीवन कैसा है, निष्फल होता है। ऐसे किसके भय से कि स्वार्थ का नाश ना हो जाए, इस भय से जो उन दोनों की बात कर रहे हैं, यही दोनों प्रकार के व्यक्ति जो अधर्म देख रहे हैं, अधर्म को देखकर भी उसको रोक नहीं रहे हैं, और सत्य होने पर भी सत्य नहीं बोलते हैं भय के कारण, तो उन दोनों का जीवन कैसा होता है, निष्फल होता है। क्योंकि वे स्वार्थ नाश भय से, यानी उनका स्वार्थ यानी उनका हित खत्म ना हो जाए। भाई किसी के इसमें अगर आपने सच बोल दिया और हो सकता है उस सच के का बड़ा विपरीत परिणाम मिल जाए आपको, हो सकता है कि कई बार भाई उस समय पर जब स्वतंत्रता, जो परतंत्रता का युग जो चल रहा था, जब परतंत्र थे यानी हम स्वतंत्र नहीं थे, उस समय पर सच बोलना भी बड़ा कठिन काम हो गया था कि अगर अंग्रेज हैं वो क्या कर रहे हैं, अन्याय कर रहे हैं, और अन्याय के खिलाफ अगर आप सत्य कहो कि नहीं ये गलत है, तो उस सच को बोलने की भी हिम्मत नहीं थी लोगों में, नहीं बोलते थे। तो उन्होंने ये पाठ पढ़ाया, लोगों को पढ़ाया। क्या कहा उन्होंने, कहा कि अधर्मम अपि दृष्ट्वा, अधर्म को देख रहे हो, उसको देखकर भी प्र-, प्र-, प्रतिबद्धुम न वांछति, उसको तुम रोकना नहीं चाहते हो, वांछति यानी वांछ चाहना, वांछति नहीं चाहते हो। और सत्य, सत्य अपि यो, और सत्य के होने पर भी जो सत्य को ना तत् प्रतिपद्यते, और उस सत्य को जो नहीं प्रतिपादित करते हैं, नहीं बताते हैं, तो यहाँ पे कह रहे हैं क्लीबयोः, वैसे दोनों कायर, उस प्रकार के दोनों कायर कायर कहते हैं तयोः क्लीबयोर जीवनम निष्फलम, उभयो, उन दोनों का ही, तयो उभयो क्लीबयो, उन दोनों का, उन दोनों प्रकार के कायरों का जीवनम निष्फलम, उन दोनों का ही जो जीवन होता है वो निश्चय ही कैसा होता है, निष्फल होता है। जो कि क्या करते हैं, तो वे दोनों क्या करते हैं, स्वार्थ नाश भयात, वे दोनों क्योंकि वे क्या करते हैं, स्वार्थ भय के नाश से रक्षतो अनृत जीवनम, वे सब अपने झूठे जीवन की रक्षा करते रहते हैं, झूठ के जीवन की रक्षा करते रहते हैं कि स्वार्थ का भय ना हो जाए। क्योंकि भाई उस समय पे यही होता था कि अगर अंग्रेज गलत काम कर रहे हैं और गलत में ही उसका भाई, भाई परतंत्र ऐसे ही नहीं हुआ था हमारा देश, हमारा देश गुलाम ऐसे ही नहीं हुआ था। अपने स्वार्थ सिद्धि के लिए लोगों ने काम किया, बड़े स्वार्थी लोग थे जो भाई, जो बड़े बड़े साहूकार हुए उन्हें अंग्रेजों ने लालच दे दिया, कह दिया कि भाई तुम इन किसानों से, गरीबों से, इनसे लूट खसूट करो, इनसे ब्याज पर त्याज और दुनिया भर का करो, इनकी जमीनें हड़पो तो, तो हम तुम्हें ऐसा करेंगे। तो साहूकार यथार्थ बात बता रहे हैं, कोई ऐसी लिखी पढ़ी बातें हैं, ऐसे नहीं कि हम कुछ भी अपने मन से बोल रहे हों। तो भाई अपना स्वार्थ सिद्ध करना, तो साहूकारों ने क्या किया, जमींदारों ने क्या किया कि उन पर खूब सारा लगान वसूलना शुरू कर दिया। सूखा पड़ रहा है तब भी लगान ले, अकाल पड़ रहा है तब भी लगान ले रहे हैं। तो किन की जिम्मेदारी थी? ये बड़े जो आप रसूखदार लोग बैठे हुए थे, उन बेचारे गरीबों को, निर्धनों को और निर्धन किया और कृषकों को बिल्कुल भूमिहीन कर दिया, क्योंकि अपनी स्वार्थ सिद्धि के लिए गलत हो रहा था उस अन्याय के। भाई कितने थे ये बताओ, कितना था, ना के बराबर थे, लेकिन वो हम सभी पर हावी हो गए। कैसे? स्वार्थियों के कारण, स्वार्थी मनुष्यों के कारण। तो उस समय पर वो वही पाठ पढ़ाते थे कि स्वार्थ नाश भयात, यानी अपने स्वार्थ के, के, के नाश के भय से कि मेरा स्वार्थ तो खत्म हो जाएगा, यानी मेरा भला तो होगा ही नहीं। तो उस भय से, उस भय से क्या कहते हैं, रक्षित, रक्षित करते हैं किसको, अनृत जीवनम, यानी झूठे जीवन की रक्षा करते हैं, झूठ बोलते हैं व्यर्थ में ही। तो यहाँ पे हम इसका अन्वय क्या बनेगा, पहले हम इसका अन्वय देख लेते हैं। तो महात्मा जी कहते हैं, महात्मा गांधी कहते हैं कि यह अधर्मम अपि दृष्ट्वा, यानी जो अधर्म को देख कर भी प्रतिबद्धुम न वांछति, जो उसको रोकना नहीं चाहते हैं, यह और जो च य और जो सत्य सत्यपि भीत्या, यानी सत्य को सत्य होने पर भी डर से ततना प्रतिपद्यते, सच सच होने पर भी, सच में सत्य होने पर भी उसको डर के कारण नहीं बोलते हैं। ठीक है, तो महात्मा गांधी कहते हैं जो अधर्म को देखकर भी उसका प्रतिकार नहीं करना चाहते, जो सत्य होने पर भी भय के कारण उसका प्रतिपादन नहीं करते हैं।
नहीं बताते हैं। तयोचा उभयो अपि क्लीबयो जीवनम, उन दोनों का ही जो जीवन होता है वो कैसा होता है? जीवनम निष्फलम यत, क्योंकि तौ स्वार्थ नाश भयात, वे दोनों ही स्वार्थ भय के नाश से अनृत जीवनम रक्षत, वे झूठे जीवन की रक्षा करते हैं, वे झूठ बोलते हैं, झूठ का की रक्षा करते हैं। तो यहाँ पर सरल अर्थ बनेगा, उन दोनों ही कायरों का जीवन व्यर्थ है जो दोनों स्वार्थ नाश के लिए, स्वार्थ नाश के भय से झूठ की रक्षा करते हैं, अर्थात अपने स्वार्थ के ही लिए ही झूठ बोलते हैं, झूठ की रक्षा करते हैं। इस प्रकार से ये अर्थ बन जाता है। दृष्टवा यानी देखकर, प्रतिबद्धुम, कहीं बंधुम भी लिखा होगा, बद्धुम होगा, लेकिन सही है, ठीक है। प्रतिकार करना, वांछति यानी चाहना, सत्य सत्यपि यानी सत्य के होने पर भी, है ना, अपि शब्द है ना, तो क्या कह रहा है, सत्य के सत्य होने पर भी, वो सच है लेकिन उसके सच होने पर भी भय से नहीं सत्य बोल, बोला जा रहा है। भीत्या यानी डर से, क्लीबयो उभयो, क्लीबयो यानी कायरों, उभयो यानी दोनों, ठीक है। और काकी के का अर्थ इसलिए है कि क्योंकि यो यो जो लगा हुआ है वो षष्ठी विभक्ति से आया है, द्विवचन से, तो दोनों में काकी के का अर्थ हो रहा है, यानी उन दोनों का, उन दोनों का, तयोः उभयो क्लीबयो, उन दोनों का जीवन कैसा है, निष्फल है, निष्फलम यानी बेकार है, व्यर्थ है। स्वार्थ नाश भया, स्वार्थ के नाश के भय से, रक्षतः दोनों रक्षा करते हैं, किसका रक्षा करते हैं, झूठ के, अनृत जीवनम, झूठे जीवन की, झूठ की रक्षा करते हैं। अब यहाँ पे संदर्भ में हम लिखेंगे गांधी जी किस प्रकार सत्य के लिए प्रेरित करते हैं, उसका वर्णन यहाँ किया गया है। लोगों को सत्य बोलने के लिए प्रेरित करते थे, वही वर्णन यहाँ बताया गया है। महात्मनः मतानुसारम, महात्मा के मत के अनुसार अनृत से प्रतिकारे असमर्थः, अनृत यानी झूठ का जो प्रतिकार करने में असमर्थ होते हैं। भीत्या डर से सत्य से गोपनीय, गोप्यता और डर के कारण, भीत्या यानी डर के कारण या डर से सत्य को छुपाते हैं, गोप्यता यानी छुपाते हैं। चा उभौ एव नंदनीय, वे दोनों ही नंदनी निंदनीय हैं, नंदनी नहीं निंदनीय हैं, उन दोनों, वे दोनों ही निंदा के योग्य व्यक्ति होते हैं। ये जना केवल, जो जन केवल स्वार्थवशात असत्यम रक्षन्ति, जो व्यक्ति स्वार्थ के वशीभूत होकर असत्य की रक्षा करते हैं, तेषां जीवनम व्यर्थमेव, उनका जीवन व्यर्थ ही है। एवं ऐसा इस प्रकार गांधी द्वारा, गांधी जी, गांधी द्वारा यानी कहेंगे गांधी के द्वारा लिखा हुआ है, तो भाई हम यहाँ पे गांधी न कह देंगे यहाँ पर, क्योंकि तृतीया विभक्ति है।
ठीक है, यानी गांधी के द्वारा सदा सत्याय प्रेरिता जना, यानी गांधी जी के द्वारा हमेशा सत्य के लिए प्रेरित किया गया। ठीक है, तो यहाँ पे गांधी ना कर देंगे क्योंकि ई बड़ी ई की मात्रा है। ठीक है, तो हमारा हो जाएगा ई का अंत शब्द के अनुसार तृतीया विभक्ति लगाना है, तो हम के द्वारा का अर्थ तृतीया से लगा देंगे। एवं इस प्रकार गांधी ना सदा, गांधी के जी के द्वारा हमेशा सत्याय प्रेरिता जना, हमेशा लोगों को प्रेरित किया गया। ठीक है, चले तो यहाँ हो जाएगा महात्मा गांधी ने झूठ का प्रतिकार कर ना करने वाले, यानी झूठ का विरोध नहीं करने वाले, डर से सच को छिपाने वाले दोनों की ही निंदा की है। जो लोग केवल अपने लाभ के लिए झूठ की रक्षा करते हैं उनका जीवन तो बहुत बेकार है। इस प्रकार गांधी ने सदैव सत्य के लिए प्रेरित किया। ठीक है, अधर्मम अपि, तो हमने पहले ही आपको तोड़ के बताया कि यहाँ पे अधर्मम तो माँ हलंत को अलग किया तो अपि अलग निकले आएगा। सत्यपि, सती अपि से हमारे होने पर भी, सती सत्यपि, देखिए सत्य सत्यपि लिखा हुआ है ना, तो सती अपि शब्द से सत्यपि, यानी सती का अर्थ क्या होता है, होना, पर भी। देखिए यहाँ हमारा लिखा हुआ है सत्य, सत्य के सती होने पर भी, सत्य के होने पर भी, सही बात होने पर भी, ठीक है, तो सती अपि शब्द से सत्यपि मिला हुआ है। कैसे भाई हम पहचान करते हैं अपने, या भाई पूरा दिख रहा है, समझ रहे हैं, या भाई पूरा दिख रहा है, पी दिखा हुआ है तो अपि निश्चय ही निकलेगा बाहर, ठीक है, अल, अलग निकलेगा तो या कहाँ से आएगा, या हमारा आएगा ई की मात्रा से, क्योंकि यण संधि, क्योंकि आगे अगर आपको कभी भी आधा व्यंजन दिख जाए उसके बाद या पूरा हो, वा पूरा हो, र पूरा हो, ला पूरा हो, यानी स्वर युक्त हो, तो समझना कि वो ई उ रील री से परिवर्तित होकर यण संधि के नियम से बना है। तो ई की मात्रा इसमें हो जाएगी तो सती हो जाएगा, यानी होने। सती का अर्थ क्या होता है, होना, होने पर भी, ठीक है। सती शब्द भी अस धातु का रूप बनता है हमारा, ठीक है। सती का अर्थ होता है होना, ठीक है। तो कहते हैं सत्य सती अभी सत्य के सत्य होने पर भी, यो यानी जो भीत्या, तो ओ की मात्रा विसर्ग से आई है उत्व संधि से। फिर यहाँ पे देखिए ओ की मात्रा कहाँ, ओ की मात्रा के बाद में ये जो रू लगा हुआ है तो रा को हमने तोड़ा, ऊ को अलग निकाला, रा को विसर्ग में बदल दिया। क्लीबयोः, यो यो जो है वो कहाँ से आया है, षष्ठी विभक्ति से, और विसर्ग कहाँ मिला, वो रत्तु संधि में परिवर्तित हुआ, तो क्या हो गया, क्लीबयोः उभयो च अपि, ठीक है। यहाँ पे भी ये सत्व संधि, यहाँ रत्व से बना र विसर्ग, यहाँ सत्व से बना, ठीक है। विसर्ग संधि के बहुत सारे वो आते हैं परिवर्तन, तो इसीलिए हम बार बार कहते हैं कि जब भी समय मिले तब सत्व ऋतु एक एक बार देख लेंगे, समझ में आ जाएगा, बड़ी कोई कठिन नहीं है। वैसे तो हम यहाँ पर भी आपको हर पार्ट में समझाते ही जाते हैं। फिर से देखिए रक्ष तो अनृतम, ओ की मात्रा आ गई, अवग्रह आ गया, तो विसर्ग में बदल के अ अलग कर दिया हमने, तो अनृत जीवनम हो गया, झूठे जीवन को। अनृत यानी क्या होता है, झूठा।
अधर्मम, अधर्म मूल शब्द है, माँ हलंत का आता है द्वितीया के एक वचन में। सत्य तो एक ही मात्रा कहाँ आती है? सप्तमी के एक वचन में। सत्य अकारांत शब्द है, सप्तमी की एक वचन में रूप। भीत्या, भीति इकारांत शब्द होता है, या कहाँ आता है? तृतीया के एक वचन में। क्लीबयोः, तो क्लीब मूल शब्द हो गया, अकारांत शब्द हो गया, यो कहाँ आता है? षष्ठी के द्विवचन में। जीवनम, उभयो शब्द भी, उभय में भी षष्ठी का द्विवचन से उभयो बन गया। जीवनम, माँ हलंत कहाँ आता है? जीवन मूल शब्द है, प्रथमा विभक्ति एक वचन में जीवनम बन गया। माँ हलंत हमारे प्रथमा और द्वितीया के नपुंसक लिंग में भी आता है और अकारांत या इकारांत जो भी बाकी शब्द बचते हैं उनमें केवल द्वितीया विभक्ति में आता है। स्वार्थ नाश भयात, तो स्वार्थ नाश भय मूल शब्द है, ये हमारा तो वही स्वार्थ के नाश के भय से, ये तो हमारा सामासिक पद है। जब हम इसका समास विग्रह करेंगे तो स्वार्थ में, स्वार्थ में काकी के का अर्थ जोड़ देंगे, नाश के का अलग जोड़ देंगे, भय अलग कर देंगे, तो मूल शब्द तो सामासिक बना है स्वार्थ नाश भय। अकारांत शब्द है लेकिन आत आया है तो पंचमी के एक वचन से ही आता है वो। समास विग्रह देख लेते हैं, पहले धातुएं देख लें फिर समास देख लेंगे। वांछति यानी वांछ, वांछ धातु, उसी का ही रूप परिवर्तन हमें वांछ दिखाई देती है, मूल वांछी होती है, ठीक है। उस धातु के जब लट लकार तीतः अंति कहाँ आता है? वांछ धातु लट लकार में, प्रथम पुरुष एक वचन में। प्रपद्यते ते आ गया तो कहाँ आएगा? बोले प्रति उपसर्ग पद धातु में लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में आत्मनिपद के अनुसार प्रतिपद्यते बन जाएगा। रक्षतः कहाँ से बना? रक्ष धातु में लट लकार प्रथम पुरुष द्विवचन में रक्षतः यानी रक्षा करते हैं। दोनों की बात हो रही थी ना, दोनों की, तो रक्षतः इसीलिए आया है द्विवचन की, ती तह अंति आता है द्विवचन के लिए तह, तो रक्ष धातु में प्रथम पुरुष द्विवचन में ये रूप बना हुआ है। अब समास देख लेते हैं क्या लिखा है। निष्फलम, जिसका फल चला गया हो तो कहेंगे निर्गतम फलम, फलम यस्मात् तत्, जिसका निर्गतम फल, जिसका फल कैसा हो गया हो, चला गया हो, उसको निष्फल कहते हैं। स्वार्थ नाश भयात यानी स्वार्थ के नाश के, तो देखिए स्वार्थस्य नाशः, स्वार्थ का नाश स्वार्थ नाश कहलाता है। तस्मात् भयात, जिसके भय से, उसके भय से स्वार्थ का नाश हो, उसको हम स्वार्थ नाश भयात कहेंगे, ठीक है। अब कहेंगे देखिए स्वार्थ के, स्वार्थ के नाश के भय से, ठीक है ना। अनृत जीवनम, तो अनृत झूठा जीवन की विशेषता कैसी कि झूठे जीवन की, तो झूठ वाला शब्द है वो भी जीवन जैसा ही अपना रूप बना के कहेंगे। अनृत के, झूठ के जीवन की बात हो रही है ना, तो काकी के का अर्थ बना के हम कहेंगे अनृतस्य जीवनम, ठीक है। अनृत जीवन विशेषण ना बन के यहाँ पे क्या कह रहे हैं, झूठ का जीवन, सत्य का जीवन और झूठ का जीवन, तो काकी के का अर्थ था, तो अन-, इसलिए अनृत में षष्ठी विभक्ति लगा के कि उसका अर्थ बना दिया अनृतस्य जीवनम।
प्रत्यय देख लेते हैं, दृष्टवा इक्त्वा प्रत्यय के ट्वा ध्वा त्वा, देखिए समझ जाइए कि इक्त्वा प्रत्यय की बात हो रही है तो दृष्ट धातु में इक्त्वा प्रत्यय लगा दिया गया। प्रतिबद्धुम प्रतिबद्ध, ठीक है, अच्छा बद्ध भी होती है और बंध भी होती है, नाग भी होता है, ठीक है, मूल धातु में बद्ध धातु, फिर तुमन प्रत्यय लग जाने से प्रतिबद्धुम बन गया, ठीक है। अब आगे लिखा है सती, सती कहाँ आता है? अस धातु में जब शक्ति प्रत्यय लग जाते हैं तो फिर उसकी जब नपुंसकलिंग रूप बनते हैं तो सप्तमी विभक्ति क्वेश्चन में सती रूप रूप बनता है, यानी होने पर। इसीलिए तो पर का अर्थ हम बार बार बोल रहे हैं कि होने पर, अस का अर्थ होता है होना, सती का अर्थ सप्तमी विभक्ति लगी है इसलिए पर का अर्थ बता रहे हैं। भीत्या, भी धातु में एक प्रत्यय लग जाने से पर जब भीति बन जाता है, एक प्रत्यय लग जाता है तो भीत भी धातु बन जाती भीति, और उसमें तृतीया विभक्ति एक वचन बनता है तो भीत्या बन जाता है, ठीक है, इकारांत शब्द के अनुसार। इस प्रकार से ये हमारे छह श्लोक और हो जाते हैं। अब बाकी के आठ बचे हुए श्लोकों को हम अगले वीडियो में पूरा कर लेंगे। ये सारे वीडियोस आपको हमारी Magnet Brains वेबसाइट पे आसानी से मिल जाएंगे। आपको गूगल टैब पे जाना है, लिखना है magnet brains dot com, enter करेंगे, आपके सामने वेबसाइट का पेज ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे भाई कुछ भी जो भी आप पढ़ना चाहते हो उसको कीजिए select, English medium, Hindi medium, N D S C olympiad, जो भी आप पढ़ना है। इंग्लिश मीडियम के में देखेंगे तो देखिए सारे क्लासेस लिखे हुए हैं, आप जिस क्लास में उसको सिलेक्ट कीजिए। ग्यारहवीं में है तो ग्यारहवीं आप देखेंगे तो ग्यारहवीं के सारे सब्जेक्ट, ना केवल केवल संस्कृत, जितने भी सब्जेक्ट हैं उन सभी को आप इसी प्रकार से आराम से पढ़ सकते हैं कि क्या-क्या हमारे लिए उपलब्ध है हमारी वेबसाइट पर। तो आप संस्कृत में जाएंगे तो यहाँ संस्कृत के आपको सारे चैप्टर दिखने लगेंगे, उसमें से जो सिलेक्ट करेंगे आपके सामने आ जाएगा। और देखिए हर चैप्टर में जितने जितने लेक्चर हैं वो भी सामने दिखाई दे रहा है कि कुशल प्रशासन के तीन लेक्चर हैं। यानी अनुवाद को हम हमेशा टुकड़ों में इसलिए बनाते हैं कि जिससे कि बीच बीच के जो व्याकरणिक चीज़ें हैं उनका भी विवेचन अच्छे से कर पाएँ हम, ठीक है। इस तरह से आप भाई जो ओपन करेंगे वो आपके सामने हो जाएगा प्रकट। <laughs> तो इस तरह से आप Magnet Brains के साथ में आसानी से पढ़ सकते हैं। यूट्यूब पे क्यों कई बार बच्चे नहीं समझ पाते हैं, उन्हें समझ नहीं आता है कि क्या-क्या चीज़ें हमारे लिए हो चुकी हैं, कौन-कौन सी चीज़ें बन गई हैं, कौन सी नहीं बनी हैं। कई बच्चों को आप, आप विश्वास नहीं मानेंगे कि अभी कम से कम एक साल हो चुका है उसके, और कहें आठ महीने पहले हमने नौवीं कक्षा छठवीं से नौवीं तक, छठवीं से दसवीं तक का पूरा, चाहे एन सी ई आर टी की किताब का अनुवाद हो या फिर व्याकरण हो, ये सारी चीज़ें हमने अच्छे से पढ़ा दी हैं, पूरा करवा चुके हैं। लेकिन अभी भी बच्चे कई बार मैसेज करके पूछते हैं कि मैम नौवीं कक्षा के क्लास कब होती हैं, तो आपका तो हम पहले से ही बना चुके हैं सिलेबस। छठवीं का पूरा हो गया, सातवीं का हो गया, आठवीं का हो गया, नौवीं का हो गया, दसवीं का हो गया, अब ग्यारहवीं तो अब शुरुआत आई है बच्चों की, तो अब इनको ग्यारहवीं बारहवीं पढ़ाएंगे, फिर नौवीं, ऐसा नहीं है कि उनके लिए कुछ नहीं होना है, उनकी भी बहुत सारी चीज़ें बची हुई हैं, उनकी वन शॉट रिवीजन भी करवाएंगे, उनके लिए भाई टेस्ट पेपर सीरीज़ है उनकी, बहुत सारी चीज़ें चलती रहती है, लेकिन ये सब मिलेंगी कहाँ आपको? वेबसाइट पे, है ना। उसमें तो ढूंढते रहोगे तो परेशान हो जाओगे, इसलिए वेबसाइट यूज़ करो और सबको शेयर भी करो। बताना है आपको तो पढ़ते रहिए Magnet Brains के साथ में। अगले वीडियो में मिलेंगे, अनुवाद को हम पूरा करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।